I hope you all are doing good तो आज इस वीडियो में हमारा जो चैप्टर चला था चैप्टर 10 उसका हम सेकंड पार्ट आज डिसकस करने वाले हैं तो काफी इंटरस्टिंग ये जो चैप्टर रहने वाला है ठीक है तो इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं मगर अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ठीक है तो चलिए चालू करते हैं वीडियो को स्वागत आपका इंफोमिसिन ग्यान में मैं हूँ आपका दोस्त आरवन आपको अंदर की समझ है वो डवल अप हो जाएगी कहां यह सारे चीज़ों को यह यह चीज़े भी बोले जाती है तो बायोम तो है बायोम तो है देखे मैं आपको अल्ड़ेटी इकोसिस्टम और बायोस्फेर रिजर्व के बारे में बता दिया है कि वट इसदबी मीनिंग और विझा इकोसिस्टम और बायोसिर्व रिज़र्व इन दौनों जब हम मेजर्स देखेंगे ना क्या देखेंगे मेजर्स आगे आने वाला टॉपिक तो उसमें हम आपको सारी चीज़े बताऊँगा ठीक है अब यहां पर हम पढ़ने वाले बायों क्या होते हैं देखें हमारे धर्थी पर जो ना काफी सारे पेड़ पौदे पाए जाते हैं तो वो अलग-अलग specific areas में हमें दिखाई देने के लिए पड़ते हैं अलग-अलग specific areas में हमें मिलते हैं तो उनकी एक specific जगह होती है उनका एक climatic reason होता है जहां पर वो मिलते हैं यानि वो वहां के native होते हैं ठीक है तो इसलिए इसलिए बायों का मतलब यह है कि यह एक तरह क का mixture है जहां पर plants और animals जो नहीं एक साथ एक दूसरे के साथ रहते हैं ठीक है वह वहां से कहीं और नहीं मिलेंगे क्यों क्योंकि वह उस environment के उस climate के यूस्टू हो चुके हैं ठीक है जैसी कि आप अगर देखेंगे कि जो कंगारू है वह ऑस्टिलियों पाए जाते हैं ठीक है अगर ऑस्टिलिय के जैसा कहीं और environment अगर डवलप कर जाता है तो वह जो है जो कंगारू हो वहां से रिलोकेट कर जाएंगे वह उस जगह पर भी र अनिमल के साथ साथ पेड़ भी होते हैं चाहिए फिर वो किसी भी परकार के पेड़ दे लें लिजिए जैसे कि आप अगर आप अपल का पउदा है यह एगर आप क्या नहीं में जो है सेव का पेड़ लगाते है तो वह जो धंडे जो कहना मैं ठंडे स्थान होते हैं वहीं मिलता है जैसे कि हमारे हिमाचल परदीस हो गया उत्तरा खंड हो गया तो यह कही ना कहीं हमें यह पता चलता है कि कुछ species ऐसी होती हैं जो के एक ही जगा पर हमें देखने के-ने के लिए मिल सकती हैं तो BM का मतलब यही है कि तो यहां पर दोनों ही एक साथ जब इंट्रक्ट करते हैं तो वही सारी चीज़ आपर पढ़ने वाले सिंपल सी डैफिनेशन जो आपके बुक में दे रखी है इट इस प्लांट एनिमल कम्यूनिटी विच अंडर टैरेस्टीट लिको सिस्टम ना वट आपको अल्रेड़े बता दिया कि टैरेस्ट्रिल एको सिस्टम क्या है कि ठीक है अब एक इको सिस्टम भी बताया था मैंने आ करते हैं यह बात आपको समझ में चलिए मैं और अगर जात आपको बारे में जानकारी चाहिए तो आपको प्रिवेस वीडियो देखनी पड़ेगे ठीक है अब यहां पर बायोम की दूसरी डेफिनिशन जो आपके बुक में दे रखिए है जो इन सारी कंडिशन में अलाग अलाग जगाओ पर अलाग अलाग जेन को कंडिशन चाहिए और यह सारी कंडिशन वाले एरिया में अलाग इस्पेसिस पाई जाएंगे जहां पर टैंपर जैसे की कैक्टस होगे हमें कहां पर देखने के लिए मिल जाते हैं तो यह सारी चीज़े जो यह ना कहीं तो वह ना वहीं पर होते हैं जहां पर बारिज ज्यादा होते हैं तो हमिडिशन उनकी एक कंडिशन बन जाती है ज्यादागे लिए जैसे की आप जो है मुमफली जो है वह एक एपस किलिए करने के लिए तो सब के लिए कंडिशन अलगल होती है जैसकि राइस होगये एक वाटर इंटेंसिव क्रॉप है तो अच्छा खासा पानी चाहिए उगने के लिए ठीक है cultivate करने के लिए तो ऐसे ही सारी चीज़े अलग-अलग होते हैं और बायोम जो ना हर अलग-अलग हर जगा पाई जाते हैं क्यों क्योंकि climate जो ना climatic reason हमने पढ़ ली है already को अपने की classification पढ़ी है हमने कि हर जगा पर हमें अलग-अलग climatic reason देखने के लिए मिलते हैं चाहे वो subtropical और ट्रॉपिकोल या temperate हो या फिर Arctic हो या सब आक्तिक हो सब आक्तिक को बोलते है टूंडरा सब आक्तिक को बोलते है टाइगा और आक्तिक को बोलते है टूंडरा ठीक है तो यह सारे जो सारी specific जो है specific कहिना कि हमें यही तो जाहिद करते हैं कि climatic reason जो अलग-अलग है और यही सारी चीज़े जो कहिना कहिना कहिन डिसाइड करती है बायोम को ठीक है और वहां के types of vegetation किस परकार के vegetation वहां पर prevail है ठीक है अब यहां पर बायोम को डिवाइड करा गया है पांच भागों में forest grassland desert और टंट्र अब आया हूं ठीक है यह बात आपको सुन में कि चलिए यह पांच जो बायोम से हम आप देखने वाले हैं ठीक है पांच बायोम बायोम कैन बी डिवाइडे रहना फॉलविंग बेसे कौन से टैंपरेचर और हमिडिटी के बेसे पर डिवाइड करा गया है forest aquatic grassland और डेजर्ट ठीक है डेजर्ट जो कि मैं आपको यहां पर बताया ठीक है forest grassland desert और aquatic वगरा ठीक है यह सारी चीज़ा हम यहां पर देखेंग ठीक है अब यह सारी चीज़े मैं आपको already बता चुका हूँ कब कहाँ पर जब मैं आपको forest वाला chapter पढ़ायता ठीक है जब मैं आपको agriculture के साथ साथ forest भी पढ़ायते कितने परकार के forest वो पाई जाते हैं किसमें human geography में ठीक है चलिए अब यहां पर tropical reason में देखें equatorial reason में equatorial reason अब हम A वाले को ले लेते हैं A1 जो है यानि equatorial वाला ठीक है यह 10 degree north और 10 degree south अब यह कौन से जगा की बात कर रहा हूँ दिखाता हूँ आपको देखें यहां पर यह reason देख रहे हैं आप यह 10 degree north है ठीक है यह 10 degree south है यहां पर reason जो है यह कहीं ना कहीं equatorial reason है ठीक है equatorial reason है और यहां पर जोना काफी जड़ा variety इसके आपको पेड़ भी मिलेंगे यानि गणी variety देखें लेंगे मिलेगी variety तो इतनी देखने के लिए बहुत मलब पेड़ जोना गणे देखने के लिए क्यों क्योंकि यह जोना equatorial reason है और यहां पर साल के 12 महीने सूरज दिखता है सूरज च चलिए अब पीछे चलते हैं अब यहां पर 10 degree north 10 degree south में आपको जोना equatorial वाला reason देखने के लिए मिल जाएका अब यहां पर multi-layer canopy पाई जाती है कि यह canopy मतलब जो पेड़ की सागा देखिए हो अपने कि काफी जो पेड़ होते हैं ओपर से बिखरे हुए होते हैं काफी पेड काफी सारी देखिने के लिए मिलती हैं अब यह जो डैसीडियस forest होते हैं यह कही न कहीं इतने ज्यादा घने नहीं होते हैं मल्टी लेर में canopy नहीं पाई जाती है ठीक है अब यहां पर अगर हम बात करें तो इनकी जो यह जो रेखा है कहां पर पाई जाएगी 10 डिग्री से 25 डिग्री साउत में पाई जाएगी दिखाता हूँ आपको ठीक है यह देखिए 10 डिग्री से 25 यह इसके बीच में यह वाला रीजन जो है आपको यहां पर यह जीजे पाई जाती है एकुटूरियल अलग है ठीक है यह देखिए मैं आपको खाली दिखाने के लिए बताया ह है और आपको इसमें समझा रहा हूँ ठीक है बस समझाने के लिए कि कहां कहां पर ठीक है यह एक्चुल में सारी चीज़े नहीं है ठीक है तो यहां पर हमें काफी सारी जो चीज़े हैं less dense forest हमें यहां पर देखेने के लिए मिलते हैं और यहां पर tree की जो height होती है वो medium height के tree यहां पर मिलते हैं मगर varieties बहुत सारी होती हैं यहां पर insect mammals पाए जाते हैं बहुत सारे varieties में ठीक है चलिए अब temperate की बात करें forest फोरेस्ट वाले यह टैंप्रेट रीजन कौन से होते हैं temperate और boreal ठीक है यह forest का सब टाइब ध्यान रखेंगा ठीक है अम आपको temperate reason दिखाता हूँ चलिए यह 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 टैंप्रेट रीजन ठीक है यह टैंप्रेट रीजन है पूरा का पूरा यह टैंप्रेट रीजन में आता है यह सब ट्रॉपिकल रिज्जन है यह ँझा लेजिए यह यह सबबुस्टर जलते हैं इह अब टैंपरेट रिजण है यह कहां पर पड़ता यह वेस्टन नौर्थ एस्टन एश्या setzen और सैंटर यह और गशोप में यह सारे चीजेव पढ़ती है कहां पढ़ती हैं कहां कहां पर पढ़ रही है देखिए तैंपरेट रीजन यह यह वाली तो बात करिया हमने ठीक है चलिए आगे चलते हैं तो यह देखिए यहां पर क्या-क्या चीज़े पाई जाती है क्यों ताकि जो नीचे धरती की नम्य उसको कहीं बचाया जा सके ठीक है यह यह वाली रीजन सब्पोलर रीजन लो सब्पोलर लो बोलते हैं इसको सब्पोलर लो तो यह लो लाटिटूड पढ़ते हैं और यहां पर जो लो प्रेसर बेल्ट जनरेट हो इसलिए यहाँ पर जो आपको क्या है कि ज्याता था बहुत हो देखिने के लिए ए पोदेवगे वाकरा ठीक है तो यही एरिया एक्षेंड हो यहाँ बदल जाता है और टूंड्रा में आ तो भी यहाँ पर जो less dense plant पाए जाते हैं मलब छितर वितर पाए जाते हैं ठीक है यहाँ पर जो species पाए जैसे कि ओक, bridge, maple यह सारी कुछ common species हैं ठीक है और भी दिखा देता हूं और यहाँ पर जो animals हैं जैसे कि parts of Serbia, Alaska, Canada वाले reason में ठीक है दिखा तुम आपको यह देखिए यह वाला reason यह वाला reason सब Arctic की बात करने हैं यहाँ पर ठीक है चलिए आगे चलिए और कोई नहीं देखिए यह और कोई नहीं है टाइगा वाला temperature यह टाइगा वाला reason ठीक है बोरियल ठीक है चलिए अब यहाँ पर यहाँ पर evergreen coniferous trees पाई जाती है ठीक है जैसे कि pine फ्रेंट्स और यह spruce wood picker जैसे animals hawk जैसे animal पाई जाते हैं नहीं बड़ है ठीक है बियर उल्स सरी wolf है यह तो wolves नहीं वूल्स डियर और हैरिस और यह bats जैसी common जो animals है वो यहाँ पर पाई जाते है तो आपका forest वाला जो बाय इए यह चोट बता दिया है ठीक है यहाँ यह पर everygreen forests tropical forest लेख यहाँ पर यह हरे हरे आपको देख रहे हैं यह tropical forest है थीक है थीक है समझेट यह यहाँ पर low pressure belt जाती है है यहां से तो इसलिए हैं यह आपको दिख रहा है हैं यहाँ जिसको टाइगा वला रिजन बोलते हैं ठीक है तो यहाँ पर ग्रास लेंड आप देख सकते हैं यह ग्रास लेंड अभी बात करेंगा तो आभी के लिए छोड़ दीजेए और रब अलखाल, खली, ठीक है, रब अलखाली, साउधी रब्या में, काला हारी, नौर्थ अमेरिका में, सहारा तो अफरिकां पढ़ता ही है, थार डैजर्ट, ठीक है, तो यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर जो है, A से लेकर C तक, यानि इन तीनों में, A से रिड कौन से है, Marginal Areas of Hot Desert, कहां पर, इन में जो रैबिट वगरा, यह सारी चीज़े हैं पर पाई जाते हैं, ठीक है, रैप्टाइल्स मिलते हैं, रैबिट और रैड, डी में, कोल्ड वाले डैजर्ट में, यानि, कोल्ड वाले, जो डैजर्ट होते हैं, वहाँ पर हमें द desert कहां पर पड़ता है, यह coastal desert है, जो South America में पड़ता है, ठीक है, कहां पर, पेरु वाले reason में, और काला हारी हमारा हमें देखने के लिए मिलता है, कहां पर, यह हमें देखने के लिए मिलता है, नीचे South Africa में, ठीक है, चलिए, coastal वाले desert हमने देख लिए, तो इनके जो animals हैं, ठीक है, cold की बात करें, डीकी, तो यहाँ पर यह तंडरा, climatic reason में आ जाता है, तंडरा और टाइजा जो भी वोल लीजिए, ठीक है, antilope यहाँ पर देखने करें, rabbit, rats वगरा, और ground squirrel देखने करें, और के यह ऊपर रहेंगे, तो जम जाएंगे न, ठीक है, ठंडी तनी पड़त यहाँ पर पड़ेगा, साओधी अरभी हमें, ठीक है, चलिए, तो यह सारे, यहाँ पर देखिए, अफर यह अमेरिका में, मौजव डेजर्ट, और यह विक्टोरिया डेजर्ट, ठीक है, चलिए, आगे चलिए, बसे तो एक्जेम्बल नहीं नहीं, आपको बता दिया, ठी और जो है, वल्ड की भी वल्ड मैप से तो आप वहाँ पर जो नहीं, उसका लिफ्ट उठा सकते हैं, देख लेजे एक बार, एक बार आँखों के नीचे से निकाल लेजे, सारे चीज़े जो निभी आपके एक्जैम में कोश्चन बनेंगे ना, वल्ड मैप से या फिर जाएंगे, ठीक है, चलिए, ग्रासलेंड की बात करें तो ट्रॉपिकल सवाना, ठीक है, और टैंप्रेट स्टैपी, ठीक है, यह दो परकार के होते हैं, अब यह जो ट्रॉपिकल सवाना जो होते हैं, वो हमें एफ्रिका में, ऑस्टेलिया में, साउथ अमेरिका में और इं देखने के लिए मिल जाएगा यह ग्रासलेंड आपको देखने के लिए यहां पर आपको नॉर्थ अमेरिका में प्रेरी देखने के लिए जायेंगे ठीक हैं तो चलते हैं आगे यह वाला था नहीं यह वाला था एक न्ट चली तो यहां पर आपको Grassland ये देखने के लिए मिल जाएंगे ठीक है और इंडिया में भी आपको ग्रास लेंड हीश हैं कि यहां पर जो खेती वह सोरी पेड़ वगर गुने लग जाएंगे मगर यहां पर खेती करी जाती है असलिए तो इन सारे ग्रास लेंड को काट कर जो ना खेती करी जा रहे है इसको जो जो ना ग्रैनरीज ऑफ द वर्ल्ड भी बोला जाता है खासकर ऑस्टेलिया में ठीक है वहा decor जो ही ज़्यदा जो वीट का production है लियोपार्ड हाई ना एलिफेंट्स माइस मोल्स स्नेक्स वांस ऐसे कुछ एनिमल जो है वो यहां पर पाए जाते हैं अब स्टैबीज की बात करें तो यहां पर यह आपको देखने को में लेगें नौर्थ अमेरिका में और यूरोप में यूरेसिया में यानि ऊपर के होती हैं ट्री एक सच पाए नी जाते हैं मगर यहां पर नी जाते हैं यहां पर पाए जाते हैं यह कुछ कॉमन एनिमल्स हैं जो इन एर्यास में देखने के लिए मिलते हैं तो उर्ड्सल chính यहाँ पर यह वाला reason है, B वाला reason ठीक है, और यहाँ पर यह यह A में आता है, पूरा का पूरा, ठीक है, तो यहाँ पर grassland जो होना, वो कहीं नगी, इतने ज़्यादा fruitful नहीं होते हैं, यहाँ पर ट्री वगर जादा होते नहीं है, ठीक है, तो इसलिए इनको grassland बोला जाते है यहाँ पर छोटी-छोटी grass यह फिर बड़ी-बड़ी जो जाड़ी वही पाती है, ठीक है, तो यहाँ पर तो आजकल तो encouragement की वज़े से सब को काट दे जा रहा है, और यहाँ पर खेती करी जा रही है, तो अच्छे तरीके से खेती भी हो जाती है, क्योंकि जो wheat जो होता है, अच्छे तरीके से जो है, दूब वगर चाहिए होती है, ठीक है, चलिए, अब देखिए यह aquatic biome की अगर बात करें, तो यह fresh water होते हैं, fresh water में, lake, river, streams, बगर, क्योंकि इन में ही तो fresh water पाये जाएगा, ठीक है, अब यह जो oceans है, तो हैं already salty, ठीक है, तो यह marine मा जाते हैं, ठी ठीक है, अब fresh water में algae आपको देखने के लिए मिल जाएगी, और कुछ aquatic, और marine plant देखने के लिए मिल जाएगे, इसमें भी, ठीक है, तो additudinal की बात करें, तो altitude, altitude का है, ठीक है, तो यहाँ पर जो slope होते हाई mountain, यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, और यहाँ पर आपको पितर वाले जो पेड़ आपको देखने के मिल जाएंगे, और coniferous वाले जो पेड़ आपको देखने के मिल जाएंगे, यहाँ यहाँ पर बात करते हम, जो biomes है, climate और vegetation के रूप में, ठीक है, पहले हम ने देखा temperature and humidity, आप देखिएंगे हम climate और vegetation के संदर्व में, ठीक है, च यहाँ पर evergreen, मतलब evergreen, हमेशा पत्तियों जो हरी रहने वाली है, मैंने evergreen forest के बारे में already आपको बता दिया, क्या-क्या उसकी features होते हैं, ठीक है, अब rain forest जो है, यहाँ रेन almost पढ़ने वाली है, throughout the year, ठीक है, और दिन में तो पढ़नी पढ़नी है, ठीक है, बायों मतलब ज पोंगो बेसिन, आइफरिका में और साउथ एस्ट एस्ट एस्या में आपको देखने के लिए, मिल जाएंगे, दिखातों में आपको रीजन यह, just a second, यह देखिए, यह वाले रीजन है, evergreen forest, यहाँ पर आपको देखने के लिए, मिल जाएंगे, हमको यह western ghat में भी देखन जलती है, और जो आपको यहाँ पर देख रहे है, prime meridian यह लायम हीं से जाती है, लंडन से होती है, ठीके, आप मुझे इह बताएं कि कौन सा सहरा लंडन का जहां से जाती है, गुजरती है, ठीके, चलिए, बढ़े आंगे, चलिए, तो यहाँ पर आपको यह अइसा क्यों हो यहां पर देखता रहता है यह बात आपके यहां पर पता रहनी चाहिए ठीक है और यह जो कहीना कहीं जो temperature और rainfall होते हैं यह कहीं ना कहीं जो varieties of plant varieties of animal आपको यहाँ पर जेखेने के लिए बिल जाएंगे आपको मैं आपको last video में जो last chapter में food chain बताई है वो इसलिए तो बताई है कि सबसे पहले जो primary producers प्लांट है आप सारी सारी इतनी पढ़ जाती है धरती पर प्लांट पर भी निरभर है ठीक है पौदो पर ही निरभर है अपने खाने के लिए ठीक है अब evergreen forest तीन परकार के होते हैं सबसे पहले जिनकी canopy अपर लेवल तक उच्छी उच्छी जाती है ठीक है यानि 20 से 60 मीटर तक जाती है यह hardwood tree होती है जैसे कि scandalwood का आपने पेड़ देखा होगा सफेद आपने देखा होगा पॉपुलर आपने देखा होगा अगर आप नौर्थ इंडिया से हैं तो आपको जरूर इनके बारे ही पता होगा ठीक है तो वैसे तो यहां पर लिखा है rosewood, sandalwood, syncona और magoni ठीक है तो यह कुछ varieties है जो आपको यहां पर देखने के लिए इबोनी, trees यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे यह कुछ examples है जिनकी canopy 20 से 60 मीटर तक चली जाती है height ठीक है अब intermediate level के जो second level पर आते हैं इनकी height रह जाती है वो 10 से 20 मेंटर तक ही ले जाती है जैसे की palm tree ठीक है अब यहां पर कुछ parasyatic plant भी होते हैं ठीक है parasyatic plant और आपको बायों के लासर बताया था parasyatic plant जो है वो दूसरों पर निर्भर करते हैं ठीक है यानि जो देखा होगा आपने के कुछ प्लांट जो होते हैं अपने जबडे में कुछ पक्षी पक्षी जो जो जींगे मशली वगरे जो अभी आ जाते हैं उनके बैठ जाते हैं तो दबा लेते हैं अपने पंजों दा लेवल पर आते हैं लोगर लेवल जिनकी जो हाइट है वो दस मेटर से जादा होती ही नहीं ठीक है तो यह कहीं न कहीं सर्फेस को जो ना ढखकर रगते हैं अब देखिए कैनोपी हमें देखने के मिली थोड़े चोटे दस मेटर वाले फिर उससे उंचे फिर उससे उंचे उनके लिए तो भूब बराबर मिल रही है वो ऊपर बढ़ते जाते हैं फिर उनसे थोड़ी से अगर पैनेटरेट होई तो नीचे आगए तो इसलिए जितनी धूब कम मिलेगी उतने यह पेड़ जो जिनको पोशन कम मिलेगा ठीक है पोशन कम मिलेगा तो इतने यह कम बढ पानी पत्तव से नीचे जमीन पर गड़ी हो जाती है और दलदल जैसी दलदल नुमा एक यहां पर देखने के लिए चाहंटा यहां पर यहांपर क्या होता है कि यह जो चीजे यहां पर यहां पर यह सूखती नहीं है क्यों कि जब सूरद की क्रण यहां पर बड़ल भी रही है और Libra समू forces जब यहां से यहां पर पर उन्यस 54 पर यहां पर जाता है यहां से यहां से यहां से नीचे गिर जाता है यहां phones hablar सूखता नहीं है यानि सूरुज की किर्णों को रोफ रगा पेड़ों ने अपना अपना हिस्ला ले लिया तो नीचे क्या कुछ भी नहीं तो इसलिए इसलिए यहां की जो जमीन है वह मड़ी रहती है कीचड़ नूमा ठीक है गीली रहती है ठीक है वैट कलाइमेट भी बोलत भी यहां पर पाई जाते हैं जैसे कि एलिफैंट्स लैमोर बार्ड्स रैप्टाइल्स इंसाक्स तो बहुत सारे पाई जाते हैं इवन मच्छर बहुत ज्यादा होते हैं यहां पर ठीक है मच्छर आपको एक वार रात को रुख जाए बस फिर तो कहानी खतम चलिए रेन्फोरस्ट हैं वो कहिना कहीं दुनिया की 40% इस्पेसिस और इस्पेसिस प्लांट की हो या फिर एनिमल्स की उनमें कॉंट्रमिट करते हैं ठीक है यह बात आपको समझें चलिए आगे चलते हैं अब यहां पर देखिए अब यह जो एवर्ग्रीन फोरस्ट देखिए आ नाम पर नस्ट जो हो रहे हैं मैं आपको आपसे पहले डिसकस कर चुका हूँ हमारी जो प्रिवेस चैप्टर से उसमें डिसकस कर चुका हूँ ठीक है तो उनको टांग अड़ा नहीं बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी क्यों कि development करना development के नाम पर environment का बहुत ज़्यादा ठीक है अब इस encouragement से क्या हो रहा है deforestation हो रहा है अब अगर deforestation यह चलता रहा ना तो एक दिन दुनिया तबाह हो जाएगी ठीक है अब यह जो जितने भी आपना खाना बनाते हैं किसकी मदद से ठीक है चलिए आप मुझे बताए कि यह कैसा होता है यह पुरा कार्बन सिंग कि ना बोला क्यों जाता है ठीक है चलिए यहां पर temperate grassland या नी temperate biome कि अगर हम बात करें तो यह कहीं ना कहीं northern hemisphere में देखने के लिए मिलेंगे यूरेसिया और नौर्थ अमेरिका में और southern hemisphere में देखने के मिलेंगे Australia और South America में देख लेते हैं इनका भी ठीक है यहां पर दे और South America में यहांपर weld बोला जाता है यहांपर South Africa में यहांपर down बोला जाता है यहां पर कहां पर एस औस ऐस व्वैया में और Canterbury grassland है यहापर इनको न्यूजलेंड में Canterbury grassland बोला जाता है ठीक है यह बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखेंगे आपकी बुक में अल्रेडी पिक्चर दी हुई है यहाँ पर यह नोट्स है एजी वे मैं आपको समझ में आजाएंगे सारी चीजे मैं इसके पीडिफ टाइलिग्राम पर प्रोवाइड करा दूगा तो पीडिफ के लिए आपको टाइलिकराम का जो यह नो लिंक है वह आपको नीचे मिल जाएगा तो वहां से आपको जॉइन कर लीजिए ठीक है यह जो एरिया से जितने भी है यह रेंशेडव रेंशेडव किया है चलिए दिखाता हूँ यह देख रहे हैं यह पर यह पूरा क इस अपर हो नहीं है लाख़ टागा तो यहां हो हैंघेंगे और हमें अच्छे फ़ूह अने पर पीचे वाले जो अब जब पहाड़ यहां पर बादल है मन कर चलिए यह पूर अपर एरिया है यहां से बादल बना humidity ली और उपर उड़ गया मगर यह बारी है तो ज्यादा उपर उड़नी सकता जब यह इससे टकरायागा तो यहीं बारिस कर देगा ठीक है इसको बोलते है औरोग्राफिक रे मिलें है इसलिए हमें यहां पर जो फेल बगरे जातर देखने के लिए मिलते हैं जैसे कि हमारे इंडिया और और यहां पर प्रवर्ट स्रंखा भी है तो यहां पर जीतने भी बारिस होती है ही हो जाती है ठीक अड़्करां कर मांसूल बादलोगी अब यहां पर पीछे और ये वाला जो reason है naha ये equatorial reason है ठीक है ये equatorial reason इसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं मैं किसकी बात कर रहा हूं तो इसलिए आपको 저 मेंटान देखने के लिए लिए डेखने के लिए चलाएं फिर या फिर डाउन फिर वेल्ड विल्ड हो या फिर यहां पर आप को स्टापीज देखने के मेलेम या फिर हाप फिर मंछूरीयं मिलें या फिर हापर कैंटरबरी देखने के मिलें तो यह सारे घरस लेंड आपको इसलिए हापर देखने करें hat माउंटेन की बज़े से क्यों कि यह रि LAN श्राइज नहीं होती है ठीक है आपको टมपेट ग्रास्टेंड की बात करें हैं तामपेट रिजन आ वाला रिजन यह वाला डीसन तीक करिंगे यह वाले ठीक है चलिए चलें आप आगे चलो फिर समझाना बहुत असान पढ़ जाता है इन मैप्स के वज़े से चलिए वैसे भी आपको समझ माना चाहिए अब आके ये चीजे साइड में लग दो अब देखे ग्रासलें जो नेमली यानि अलग-अलग नाम से इनको पुकार जाता है यूरेसिया में स्टैपीज बोला जाता है ठीक है जो चाइना तक जाते है मंचूरियन ठीक है मंचूरिया तक अब यहाँ पर नौर्थ अमेरिका में इनको बोला जाता है प्रेरीज साउथ अमेरिका में इनको बोला जाता है पाती हैं ठीक है अब यहां पर जो एनिमल्स पाई जाते हैं एंटीलोप्स होर्सेज वुल्स कंगारूद एमू वाइल्डाइस वाइलडोक एटसेट्रा बहुत सारे इन आनिमल यहां पर पाई जाते हैं लेङ हैं hr तो अब आगे बढ़ते हैं ठीक है अब आगे बढ़ते हैं ठीक है पैस्ट्रोलिजम घास ज्यादा है तो पैस्ट्रोलिजम तो आसानी से हो जाएगा या नहीं बेडबगरी चलाने वाले ठीक है बेडबगरी या अच्छे से चलाई जा सकते हैं दमेस्टीकेसशन जो आनीमल से यहापशेशन होते हैं देखिये जो यहापशे आनीमल से होटेल है देखिक इा यहां पर देखने यूद्वरे यह कहीना कहीं जो यहाँ पर चारा ओल्रेडी उपलब्द है ठीक है तो यहाँ पर जब चारा ओल्रेडी उपलब्द है तो भीट पकरी होगी यह फिर जो एनिमल को पालने में क्या जाता है कुछ नहीं चाता है तो इसलिए यहाँ पर आसानी से एनिमल को पाला जा सकता है पै गोवी डैजर्ट कभी नहीं भूलना यहाँ पर ग्रासिस मॉजिस लाइकन्स जैसे चीज़े पाई जाती है लाइकन्स क्या है एक छोटे-छोटे यह नो माइक्रो और्गनिजम्स होते है यह ठीक है अब यहाँ पर जो प्रोड़क्टिविटी इनकी बहुत जदा लो होती है क्योंकि यहाँ पर जोना सोलर एनरजी पहुंच नहीं पाती है ठीक है तो इसलिए यहाँ पर जोना कुछ ज्यादा अच्छी चीज़े पाई भी नहीं जाते ही पर्मफ्रोस्ट आपको आइस कैब देखने के लिए मिल जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर माइग्रेटी जो ए यहाँ पर जोना आपको एक वार जोना मेरे कहने से गूल करकर देखेगा बहुत प्यारे रहें नहीं मले हैं ठीक है मैं तो देखता रहता हूं ठीक है अब यहाँ पर जो पॉपलेशन है वो भी इतनी नहीं पाई जाती है और रिजन के मकाबले यहाँ पर जो कुछ नामी रामी जो ट्राइब्स हैं वो यहाँ पर पाई जाती है जैसे कि जैसे कि लैप फिंश और यह कि हमो इसके मो इसकी मो और सोमिय ठीक है यहोरे reduce więc में ठीक है चैनडर और अलासक वाले डीजन में भी ठीक है तो यह पूरका पूर्चैक्टर अभी complete नहीं हुआ है ठीक है यह देखे टुंटरा वाला रिजन यह है पूरे के पूरे ठीक है देख सकते हैं आप अल्रेडी ठीक है चलिए तो यह हाई प्रेसर होता है यह पर ठीक है यह लो प्रेसर बेल्ट है यह सब ट्रॉपिकल हाई प्रेसर बेल्ट है यह लो प्रेसर बोलते हैं एक या क्या मेजर्स हैं कि हम बायोंस को बचा सकते हैं या फिर कौन-कौन से ऐसे हमारी हमें मेजर्स ले गए हैं या इंटरनेशनल लेवल पर कौन से हैं ठीक वो सारी सीचे हम पढ़ने वाले हमारी नेक्स्ट वीडियो में तो चलिए अभी फिलालकर तो इस वीडियो में इतना हाँ आप से फिर से मिलेंगे एक और नहीं वीडियो में एक और नहीं इन्फोमियों के साथ मग रवश्मय शाल को सुम्सक्राइब नहीं के रहा है अधिस पेंगी अर्थ प CC 251 और वीडियो लाइक क्ये जिए तब तक के लिए विदाने जाओंगा चैन ! क professors ग़ें